हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे विंटर स्पेशल recipe malai matar मेथी की। ये बनाने में बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही टेस्टी। चलिए इसे शुरू करते हैं। ये मैंने मेथी के पत्ते को अच्छी तरीके से तोड़कर पानी से वॉश कर लिया है। अब मेथी को सूखने के बाद बारीक बारीक इस तरीके से काट लेंगे। जब मेथी कुछ इस तरीके से बारीक बारीक कट जाए तो कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में एक स्पून तेल डालने के बाद जो मेथी थी ना, इसे डालकर अच्छी तरीके से भूनेंगे। मेथी को भूनने से कड़वापन ख़त्म हो जाता है और ये अच्छी तरीके से पक भी जाती है। तो देखिए, इसे हम कंटिन्यू हिलाते रहेंगे। दो या तीन मिनट तक इसे ढकने के कर पकाएँगे तो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। तो मेथी जब हमारी कुछ इस तरीके से सॉफ्ट हो जाए तो ये अच्छी तरीके से पक गई है। मेथी को इस तरीके से पकाने से इसका कड़वापन ख़त्म हो जाता है। कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में एक स्पून तेल डालेंगे। एक स्पून तेल डालने के बाद एक चौथाई चम्मच इसमें जीरा और खड़े मसाले जैसे हमने लौंग, इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, छोटी इलायची डालकर इसे थोड़ी देर ही भूनेंगे। ये हमने प्याज को अच्छी तरीके से रफली चॉप कर लिया है। तो चार बड़े प्याज को मैंने रफली इस तरीके से चॉप कर लिया था तो इसे हम डालकर इसे सॉफ्ट होने तक पकाएँगे। जब हमारे प्याज कुछ इस तरीके से चार लहसुन की कलियाँ, चार टुकड़े अदरक के, दो हरी मिर्च डालकर इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे, जब तक हमारे प्याज का कलर कुछ चेंज ना हो जाए। जब प्याज धीरे धीरे कलर चेंज हो जाए तो इसमें हमने दो रफली चॉप किए हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर को आप बारीक भी काट सकते हैं, ऐसे भी तो मैंने रफली ही चॉप किया है क्योंकि हम इसे इसका पेस्ट बना लेंगे। इसे हम बिल्कुल सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। जब कुछ इस तरीके से दिखाई दे तो इसका एक पेस्ट बना लेंगे। इसी कढ़ाई में हम एक स्पून तेल डालेंगे। अब मसाले ऐड करेंगे, जैसे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच धनिया डालकर इसे अच्छी तरीके से धीमी ही आंच पे भूनेंगे। ज़्यादा तेज़ आंच पे भूनेंगे ना तो ये जल सकते हैं। और जो पेस्ट हमने रेडी किया था ना, इसको अच्छी तरीके से बारीक पीस लिया है और उसे हम डालकर अच्छी तरीके से भूनेंगे और मसालों के साथ इसे तब तक मिलाएँगे जब तक ये मसालों के साथ ना मिल जाए। ये हमने फ्रेश मटर लिए है तो आप फ्रोजन मटर भी ले सकते हैं। इसे भी हम कंटिन्यू इस मसालों के साथ ही भूनेंगे ताकि अच्छी तरीके से पक जाए। आप इसे बॉईल भी कर सकते हैं, पर बॉईल करने की ज़रूरत नहीं होती ज़्यादा। इसे हम ढककर दो या तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। देखिए अच्छी तरीके से मसाले भी पक चुके हैं और ग्रेवी भी थोड़ी सी थिकी हो गई और मसाले जो हमारे मटर था ना वो भी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गया। ये जो हमने मेथी को भूना था ना उसे भी डालकर इसे तब तक मिलाएँगे जब तक ये मसालों के साथ अच्छी तरीके से ना मिल जाए। जब देखिए धीरे धीरे जब ये मसाले और मेथी अच्छी तरीके से भून जाएँगे ना तो इसका जो हमने मेथी को भूना था ना, इससे इसका कड़वापन ख़त्म हो जाता है और कंटिन्यू हम इसे लाते रहेंगे ताकि ये मसालों के साथ और ग्रेवी के साथ मेथी मटर अच्छी तरीके से पक जाए। तो जब ये मिल जाए तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, गरम मसाला एक चौथाई चम्मच, डालकर इसे अच्छी तरीके से मिलाएँगे और इसे ही मीडियम ही फ्लेम पे पकने देंगे। इसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप इसमें थोड़ा सा ही पानी ऐड कर सकते हैं। ये मैंने फ्रेश घर की मलाई मलाई ली है, आपके पास ना हो तो आप इसमें अमूल का भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे धीमी ही आंच पे मिलाएँगे। जब मलाई ऐड करें तो इस बात का ध्यान रखें कि जो गैस का फ्लेम है ना वो तेज़ ना हो जाए। इसे धीमी ही आंच पे कंटिन्यू हम मिलाते रहेंगे ताकि जो मेल मलाई है ना वो अच्छी तरीके से सब्ज़ी में अच्छी तरीके से मिल जाए। जब तक हमारी धीमी आंच पे सब्ज़ी पक रही है तो इधर हम आटा भी अच्छी तरीके से मल जाते हैं। आटा हम बिल्कुल नॉर्मल जिस तरीके से मलते हैं ना उसी तरीके से मलेंगे। तो इस तरीके से देखिए आटा हमने बिल्कुल मल के रख दिया। जब तक हमने आटा मला है तो आप देख सकते हैं सब्ज़ी भी हमारी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बन चुकी है। ये हमारी सुपर टेस्टी Malai methi matar बनकर तैयार है। इसे आप रेस्टोरेंट स्टाइल देखिए घर पर भी बना के बहुत आसानी से बना सकते हैं। इस सब्ज़ी को बनाने में पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं। ऊपर से मैं हरा धनिया डाल देती है, ऑप्शनल है। वैसे सब्ज़ी तो आपको हरी दिख रही है तो इसमें हरा धनिया ना भी डालें तो चल सकता है। इसे कंटिन्यू हिलाई दे दिए और इसे आप इस तरीके से बनाकर एक बार ज़रूर। अब पराठे बनाने की तैयारी करते हैं। तो ये मैंने आटे को अच्छी तरीके से डो बनाकर एक जो गोल रोटी बनाते हैं ना उसी तरीके से बेल लेंगे। सारे रोटी पे हम इसमें तेल स्प्रेड करेंगे और चार लेयर की तरह इस तरीके से चोरकुट्टा बनाते हैं ना उस तरीके से हम इसे मोड़ देंगे और थोड़ा थोड़ा आटा लपेट कर इसमें हम कंटिन्यू बेलेंगे। तो ये हमारी रोटी कुछ इस तरीके से कंटिन्यू बेलने पे चार थोड़ा थोड़ा आटा बीच बीच में हम लगाते रहेंगे ताकि ये बेलन से ना चिपके। इस तरीके से आप चार कोनों वाली हमारे पराठे बहुत ही ईजिली बना लेंगे। हम तेल इसमें इसलिए लगाते हैं ताकि जब हम हमारे पराठे सेकें ना तो हर लेयर एक एक निकल जाए और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही मुलायम तरीके से। इस तरीके से देखिए चार स्क्वायर वाले पराठे हमारे बनकर तैयार है। इसे हम अलटे पलटेंगे। एक तरफ से जब सिक जाए तो थोड़ा सा इसमें देसी घी मैं कर रही हूँ तो आप इसमें नॉर्मल ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। इस तरीके से दूसरी तरफ भी हम इसे लगा लेंगे। देखिए कितने अच्छी तरीके से ये हमारे पराठे बिल्कुल परफेक्ट तरीके से फूल रहे हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होगा। इसे दबा दबा के सेकने से अंदर से कच्चे नहीं रहते और बहुत ही खाने में टेस्टी बनते हैं। तो इस तरीके से मैं सारे पराठों को रेडी कर लूँगी एक एक करके। इसे बनाने में टाइम नहीं लगता, जितना हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं ना उतना ही बन लगता है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें जब इन पराठों को सेकें ना तो गैस का फ्लेम धीमा होना चाहिए ताकि पराठे अच्छी तरीके से सेक जाए। इधर हमारे देखिए सब्जी रेडी है। तो एक प्लेट में मैं Malai methi matar सर्व करूँगी। ऊपर से मैंने दो पराठे जो रेडी किए थे वो इसे सर्व करेंगे और हरे धनिया की चटनी मैंने ऑलरेडी पहले से तैयार कर रखी थी तो इसे भी डालकर इस सब्ज़ी के साथ हरे धनिया की चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार इस रेसिपी का आप ज़रूर ट्राई करिएगा विंटर स्पेशल में। जब ये रेसिपी बनाएंगे ना तो बार बार इसे बनाकर खाएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए। Thanks for watching.